नमस्कार दोस्तों, welcome to market क्या लगता है। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे निफ्टी और बैंक निफ्टी का ईओडी सेटअप क्या है, साथ में डिस्कस करेंगे इंट्राडे में निफ्टी और बैंक निफ्टी दोनों का सेटअप क्या है और क्या ये दोनों सिंक में है ईओडी और इंट्राडे सेटअप। अगर सिंक में नहीं है तो क्या करना चाहिए और किस टाइप का आपको रणनीति करना चाहिए फॉर Trading पर्सपेक्टिव। और साथ में ये देखेंगे कि निफ्टी कल के लिए कौन से लेवल के ऊपर बुलिश और किस लेवल के नीचे बेयरिश है। और एक स्टॉक आज डिस्कस करने वाले हैं जो कि काफी Interesting Chart Setup फॉर्मेशन हुआ है, ऑटो सेक्टर का है। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं निफ्टी से। निफ्टी अगर आज देखें तो फ्लैट क्लोजिंग दिया, यानी पॉइंट थ्री जीरो पॉइंट, यानी कुछ भी फ्लैट क्लोजिंग पॉजिटिव में। Bank Nifty 154 point positive close दिया। अब अगर हम बात करें निफ्टी और बैंक निफ्टी में, तो क्या निफ्टी और बैंक निफ्टी का ईओडी सेटअप, ईओडी सेटअप में निफ्टी में कुछ चेंजेस हुआ होगा? नहीं, कुछ भी नहीं, इवन कॉलम भी चेंज नहीं हुआ होगा, बिकॉज ये निफ्टी 50 का है। आप देखो कॉलम ऑफ ओ में है, वही का वही फॉर्मेशन है। पूरे दिन भले ही वो पचास साठ पॉइंट नीचे भी गया और चार चालीस पचास पॉइंट ऊपर भी, भी गया, तो ये इंट्राडे मोमेंटम रहा, लेकिन ईओडी पे कुछ भी अंतर नहीं हुआ, चार्ट पे कोई फॉर्मेशन नहीं हुआ। जिसको आप अगर कैंडल्स पे अगर आप ओपन करेंगे और निफ्टी 50 अगर मैंने, तो ये जिसको डोजी बोलते हैं, यहां ये डोजी फॉर्मेशन हुआ है। अब ये डोजी फॉर्मेशन हुआ है, बट पॉइंट एंड फिगर में ईओडी में कोई भी चेंजेस नहीं है। अब निफ्टी बैंक की बात करें तो यहां पे भी कॉलम ऑफ ओ में ही है, कोई फॉर्मेशन नहीं है जो मैंने निफ्टी और बैंक निफ्टी के लिए। अब यहां आप देखो पैटर्न एक रीटेस्ट और उसके बाद पॉसिबल ये एक आपका सपोर्ट एरिया हो सकता है, डिमांड एरिया जिसको सपोर्ट एरिया भी बोलते हैं। अगर यहां पे सस्टेन होता है तो पॉसिबल एक कॉलम ऑफ एक्स में आप फिर से आप देख सकते हो। तो यहां पे भी निफ्टी बैंक में भी कोई भी मोमेंटम नहीं, इसलिए कॉलम ऑफ एक्स में फॉर्मेशन नहीं हुआ। और जो फ्राइडे का जो लेवल था निफ्टी और बैंक निफ्टी का ईओडी का, वही सेम लेवल आपका कंटिन्यू रहेगा। अब देखते हैं टीओआई चार्ट पे, तो टीओआई चार्ट मॉर्निंग से ये डाउन साइड था, उसके बाद एक अप साइड और फिर डाउन साइड, तो इस तरह का मोमेंटम आज रहा। और टीओआई भी इंडिकेशन ये अप्रॉक्स आपका ग्यारह बारह बजे के करीब में आपका बाइंग के लिए दिया और फिर से एग्जिट के लिए एक संतावन के करीब में, यानी ऑलमोस्ट दो घंटा के करीब में ये बुलिश रहा, उसके बाद ये बेरिश फॉर्मेशन। करंट जो सिनेरियो है, अगर निफ्टी यहीं पे ओपन होता है तो क्या हो सकता है? तो यहाँ पे मिडिल बैंड के ऊपर है लेकिन अपर बैंड को ब्रेक नहीं किया। जब तक अपर बैंड को ब्रेक नहीं करता है तब तक आपको बुलिश साइड अवॉइड करना चाहिए। अब जैसे ही ये अपर बैंड को ब्रेक किया, ये एक आपका इंडिकेशन आता है कि आप बुलिश अपॉर्चुनिटी देखो। अगर लोअर बैंड ब्रेक करता है तो आपको बेरिश अपॉर्चुनिटी देखना चाहिए। तो ये टीओआई का कैसे, टीओआई के बेस पे आप कैसे स्ट्रेटजी बना सकते हो। अब देखते हैं निफ्टी का वन मिनट टाइम फ्रेम पे और वन बॉक्स रिवर्सल चार्ट में क्या फॉर्मेशन हुआ है। अब निफ्टी का अगर हम बात करें तो करंट जो Chart Setup है अभी भी बेरिश है, because continuous ये प्रीवियस टू एंकर पॉइंट के नीचे ही ये दे रहा है। अब अगर बुलिश की बात करें तो 19,750 के ऊपर, यानी इस पॉइंट के ऊपर अगर जाता है तो पॉसिबल एक आपको बुलिश अपॉर्चुनिटी यहां से दिखना फिर से स्टार्ट हो जाए, लेकिन इसके ऊपर क्लोज होना चाहिए। जब तक क्लोज नहीं होता है तब तक आपको बेरिश ही रहना चाहिए। अब कल, कल के लिए जो लेवल की बात करें 19,750 के ऊपर अगर सस्टेन होता है तो पॉसिबल एक बुलिश अपसाइड आपको 870 और 900 आपको दिख सकता है, और डाउन साइड अगर 19,600 के नीचे 610 के नीचे अगर सस्टेन होता है तो पॉसिबल फर्स्ट मूव 546 और 477 आपको दिख सकता है। सेटअप मैंने बता दिया कि बुलिश सेटअप 19,750 के ऊपर आपका बुलिश है। अब बैंक निफ्टी की बात करें तो 45,000 जो कल आ, मैंने डिस्कस किया था वीडियो में, 45,000 का लेवल वही सेम कंटिन्यू है। आप अगर देखो तो 44,990 का एक हाई लिया और उसके वहां से फिर से फॉल हुआ। तो जब तक इसके ऊपर नहीं क्लोज होता है, और जैसे ही 45,000 के ऊपर अगर क्लोज हुआ तो ये फर्स्ट साइन रहेगा कि रिवर्स फिर से हो रहा है शॉर्ट टर्म में। ये इंट्राडे के चार्ट पे फर्स्ट हिंट मिलता है, because ये आ, आप बोल सकते हो कि सबसे लोअर टाइम फ्रेम पे आपका चार्ट है। कल के लिए 45,000 के ऊपर अगर सस्टेन होता है तो बुलिश, और 44,640 के नीचे अगर सस्टेन होता है तो बेरिश अपॉर्चुनिटी देखना चाहिए। 44,370 और 259 ये एक पॉसिबल जोन हमको दिख रहा है। तो ये दोनों लेवल पे आप नजर रखिए बुलिश 45 के ऊपर। अब ओआई चार्ट अगर हम देखें तो ओआई चार्ट में अभी भी 19,800 का जो कॉल है ओआई बिल्डअप ज्यादा है और 500 यहाँ पे एक सपोर्ट दिख रहा है। तो 500, 19,500 एंड 800 ये एक मेजर रेंज हो गया है इस वीक के लिए। 800 मेजर रेजिस्टेंस है, जब तक इसके ऊपर नहीं क्लोज होता है तब तक एक शॉर्ट कवरिंग या कोई बाइंग, फर्दर बाइंग आपको नहीं दिखेगा। तो पॉसिबल 500 के नजदीक जब आता है तो एक डिमांड जोन आएगा और 800 जब जाता है जाएगा तो आपको सप्लाई जोन आपको दिखेगा। और हाँ दोस्तों, अगर आपको याद होगा तो मैंने कल के वीडियो में निफ्टी रियल्टी के बारे में बोला था कि निफ्टी रियल्टी एक अंडर परफॉर्मर सेक्टर है, बट ब्रेथ जीरो है, डीटी परसेंट और एक्स परसेंट दोनों। तो क्या करना चाहिए? और मैंने क्लियरली ये इंडिकेट किया था कि अगर यहाँ पे ब्रेथ सपोर्ट नहीं कर रहा है तो क्या फ्रेश सेल लेना चाहिए? नहीं, फ्रेश सेल नहीं लेना चाहिए, और ये क्लियरली मैंने मेंशन किया था। और आज अगर आप जाकर देखो टेबल में, परफॉर्मेंस टेबल में मैंने रियल्टी इंडेक्स आज रन किया, तो यहाँ अगर आप देखो सभी स्टॉक ऑलमोस्ट 9%, 5%, 3%, 4% ये सब ऊपर में था। तो ये ब्रेथ ही एक ऐसा इंडिकेटर है जहाँ ये आपको इंडिकेट कर रहा है कि व्हाट नॉट टू डू, क्या नहीं करना चाहिए, क्या करना चाहिए ये तो मालूम है। अगर जब आपको प्राइस, ब्रेथ और आरएस ये तीनों पे कंट्रोल है तो मार्केट में कैसे आप ट्रेड लेना है, कब ट्रेड लेना है, कब नहीं लेना है, ये सब आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं। अब देखते हैं आज ब्रेथ एनालिसिस फिर से करते हैं और वहाँ पे देखते हैं किस सेक्टर में हैपनिंग है, यानी बजिंग सेक्टर कौन सा है। तो आरजोन में आप जाके ब्रेथ यहाँ पे आप अगर स्कैन करेंगे तो यहाँ एक शो एज चार्ट करते हैं, शो एज चार्ट। अब यहाँ देखो आप टॉल बार कौन सा है, तो आप देखो कहाँ पे आया, ये Definedge शुगर। तो शुगर एक बजिंग सेक्टर आपको दिख सकता है। आईटी इंडेक्स है, infra, another is PSU bank और टाटा 25 इंडेक्स। तो ये सब सेक्टर जो है इस पे आपको ध्यान देना चाहिए। ये आगे के लिए पॉसिबल, जैसे शुगर सेक्टर मैंने बोला, पीएसयू बैंक बोला, ये सब बजिंग सेक्टर है। ये सबका अगर प्राइस पैटर्न फेवरेबल है तो आप उसको आपको ध्यान देना चाहिए। अब देखते हैं आज जो एक स्टॉक काफी इंटरेस्टिंग लगा है, ऑटो सेक्टर का है, एस्कॉर्ट्स। स्कॉट्स का सबसे पहले अगर 3% का चार्ट देखो तो क्लियर आउट परफॉर्मर है। एनएसई अगर ऑटो का बात करें, निफ्टी ऑटो की बात करूँ तो Nifty auto one of out performer under against Nifty 50 आप बोल सकते हो। अगर आप उसका चार्ट भी अगर आप प्लॉट करो, PNF RS Nifty auto upon Nifty 50, तो आपको समझ आएगा कि ये क्लियर आउट परफॉर्मर यहाँ शॉर्ट टर्म है। अब ये जो आपको जो दिख रहा है 2017 से लेकर और अभी तक 2020 तक यह अंडर परफॉर्म है। शॉर्ट टर्म में, यानी शॉर्ट टर्म की बात करें तो 2022 से लेकर और 23 तक ये क्लियर कॉलम ऑफ एक्स जो आपको दिख रहा है ये आउट परफॉर्मेंस का इंडिकेशन है। अब अगर हम एस्कॉर्ट्स अपॉन निफ्टी ऑटो करता हूँ तो ये एस्कॉर्ट्स अपॉन निफ्टी ऑटो का चार्ट है। वन परसेंट भी अगर आप देखो तो क्लियर आउट परफॉर्मर आपको दिख रहा है। तो क्लियरली ये जरूर हम बोल सकते हैं कि Escorts one of out performer है निफ्टी ऑटो में। अब इसका अगर प्राइस चार्ट आप देखो, थ्री परसेंट पे अप ट्रेंड, वन परसेंट पे कॉलम ऑफ एक्स में double top by two three two six zero के थ्री टू सिक्स जीरो के ऊपर है, पॉइंट टू फाइव परसेंट में up trend, clear up trend, series of bullish anchor column, उसके बाद प्राइस कंसोलिडेशन। अब जब ये एंकर कॉलम फॉर्मेशन हुआ, यहां डिस्पैरिटी हाई हुआ, उसके बाद डिस्पैरिटी कम यहां पे हुआ। अब इसको आप बुलिश एबीसी, यहां पे कॉलम कंसोलिडेशन यानी मल्टी कॉलम ट्रायंगल ब्रेकआउट भी है। One two three four five six, six column triangle का फॉर्मेशन हुआ है और ये कंसोलिडेशन है, यानी तीस आठ यानी अप्रॉक्स अगस्त से लेकर और अभी तक ऑलमोस्ट वन मंथ का ये कंसोलिडेशन है और उसका वन मंथ कंसोलिडेशन का ब्रेकआउट हुआ है अपसाइड की तरफ। Pattern failure level below three one double zero है। अब यहां पे कहीं पे भी अगर प्राइस करेक्ट होता है तो ये एक अपॉर्चुनिटी रहेगा जहां आप एंट्री देख सकते हो। यहां एक 45 डिग्री ट्रेंड लाइन भी ब्रेकआउट दिया है। तो ये एक स्टॉक है जिसपे आपको नजर रखना चाहिए एस्कॉर्ट्स पे, और इस तरह का अगर कोई प्राइस फॉर्मेशन किसी अदर स्टॉक्स में भी अगर मिलता है तो आप उस पे नजर रखिए, आरएस में अगर आउट परफॉर्म अगर कर रहा है। और हाँ दोस्तों, अगर आपने DECMA के लिए रजिस्टर नहीं किया है तो आप जरूर कर लीजिए, बिकॉज यहां पे हम लोग इस DECMA में कुछ नई बात करने वाले हैं कि इस बार का जो थीम है एग्जीक्यूशन, कैसे आप ट्रेड को एग्जीक्यूट या अपने प्लान को कैसे एग्जीक्यूट करेंगे, इस पे हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं। DECMA के डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन और आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, तो आप जाइए और जाके रजिस्टर कीजिए। एट और नाइन्थ अक्टूबर को आप सबसे मिलते हैं। होप आपको ये वीडियो पसंद आ रहा होगा, तो प्लीज शेयर कीजिए, लाइक कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। हाँ, कमेंट जरूर कीजिए कैसा लगता है आपको वीडियो, ये सीरीज। कल फिर मिलते हैं। Thank you so much.